तो ये हमारे पास potassium का डब्बा है। potassium को हम केरोसिन ऑयल में क्यों रखते हैं ये भी जानेंगे, और potassium इतना हाईली रिएक्टिव क्यों है, दुनिया का सबसे ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट क्यों है। देखो ये potassium कुछ ऐसा होता है, कट करने के बाद शाइनी सरफेस होता है और काफी ज्यादा हीट भी निकल रही है इसमें से, तो छोड़ते हैं। ऐसा करते हैं, देखो जब हम potassium को क्या है पेट्रोल के अंदर डालते हैं तो कोई रिएक्शन नहीं होती। अब ये मैंने potassium पेट्रोल में डाल दिया तो potassium पेट्रोल के साथ ज्यादा रिएक्टिव नहीं होता, लेकिन यही potassium पानी के साथ क्यों रिएक्टिव होता है, उसके पीछे का कारण यह है, जब मैं potassium को पानी में डालूंगा तो potassium मॉइस्चर के साथ रिएक्ट कर जाता है और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर जाता है, लेकिन पेट्रोल के साथ ज्यादा रिएक्ट नहीं करता या फिर केरोसिन ऑयल के साथ रिएक्ट नहीं करता, लेकिन पानी के साथ देखो गाइस कैसे रिएक्शन होगी। potassium जो है मॉइस्चर और एयर के साथ रिएक्ट करता है, लेकिन देखो पेट्रोल के साथ इतना ज्यादा हाईली रिएक्टिव नहीं है, ना ही केरोसिन ऑयल के साथ इतना ज्यादा रिएक्टिव होता है, इसीलिए इसको सेफ रखने के लिए केरोसिन ऑयल में रखा जाता है या पैराफिन ऑयल में रखा जाता है, ठीक है।